असलाम लेकूम कैसे हैं आप सब उम्मीद करती हूं सब खेरिये से होंगे और सब के रमदान बहुत अच्छे और मज़े मज़े से गुदर रहे होंगे और समय खुर में आप लोगों के साथ समोसों की रेसिपी अच्छे रहा है जो के मेरे घर में बनते हैं जो क्यों मैं भी पीटी को बहुत बहुत वह जादा पसंद है वह तो लड़ती है अपने घरवालों से के यह मेरे हैं वह तीन चार-पांच जो भी दो खा लेती है माशला से तो इसलिए मैंने सोचा मैं यह प्रसपी आप लों के साथ भी शेयर करूं आप भी अपने घर में मज़े-मज़े के समोसे बनाएं और मुझे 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 लग रहा है कि कुछी ईस गिरी है ऐसा लगा एक अंधेरा घर में कोई भी नहीं हमें फ। ह ही किमा करद में लिए स्पून लेने गई थी दो चमज हम ने भरके अज़ट लेस्न का एड़ किया और इसके लावा हमने इसमें पानी डाला लेते हैं एक दो चमज डाल देते हैं बस इसके लावा हमने इसमें हाफ लीटर पानी डाला और इसको ठकन डाटके वाट करने के लिए रख दिया अब जो इसमें हमें कीमे में चीजे चाहिए हमें नमक शामिल कर दिया है मैं आपनों को डिटेल से बता रहे हूं हमने एक किलो कीमा लिया था यह हमारी दो किलो प्याज दे अभी हम इसको छील के चॉप करेंगे बारिक बारिक अगर चॉपर नहीं है तो आप बारिक बारिक काट लेते हैं जैसे अंडे में डालते हम प्याज इस तरह की और 10-12 हरी मि फालती कुटावा 焦निया कुटावा दनिय इसलिए पिसावा धनिय चामिल करेंगे क्वा फुकर त्शप्राइस से एक च्छलम हरती जिए और गरम मसाला इसके अलावा कुटी वी मर्च और सफची दीरा इन तमाम चीख्रे किमा वाइल करने रखा था वह देखिए आफ का पानी बिल्कुल खुष्ट हो चुका है अब हम क्या करेंगे अब हम डालेंगे अध्रक लखन था नमक था इसमें कीमे में और था नमक अध्रक लखन कीमा पानी डालके हम अध्रक लखन के लिए वाइल के लिए वाइल हो गया पानी इसका इसके बाद हम डालेंगे इसमें स्पाइस स्पाइस हमने डालने हैं कुटावा धनिया एक तो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस मेरा स्पून चोटा है मैं आपके पर बता रहे हूंगर आप पर स्पून बढ़ा है तो फिर आप उसे सांसे की लिए तक मैंने कादर सफय दीरा सफय दीरा मैंने इस तरह से उट लि दानी है एक तो इन चार चार कुटीवी मर्च चार स्पून कुटीवी मर्च एक और दो स्पून पेसेजी मर्च आप एस्पून हलवी एक स्पून हम गरम मसाला डालें तो तिक है यह सारे स्पाइस में आगए अब हम डालेंगे थोड़ा सा ऑईल हाफ की जितना हाफ कप्सेद भी थोड़ा सा हम ऑड दालेंगे ज़िए हम ने डाल ने हैं चौपर में चौपकर ली और इसका पानी ऐसे मुठ्की में ऐसे करकर ऑच हातों से दबा दबा कुछ लोग होते हैं वह जो है प्यास को बाद में डालते हैं किमा मसाला बना के उपर से प्यास डालते हैं लेकिन मैं जो हूं इसमें ही प्यास मिक्स करके इसको पकाती हूं इसके बाद हमने डालना है अब यह है हरा धनिया और हरी मिर्चे यह भी हमने चौप कर लिए तो चौपर में कुटता नहीं है चौपर में चौप होता है और इसको अच्छे से मिक्स करना है आंच को थोड़ा सा हमने तेज रखना है और यह हमारा लिखे कीमा और प्यास मसाले अच्छे तरीके थे हम जोगों इसमें तर लेना है हाफ स्पून या एक स्पून छोटा स्पून है इसमें हम चाइनिस पॉल्ट डालेंगे इसे टेस्ट पुड़ा सा अच्छा आजाता है और अब बस हम इसको अच्छे से बूलते जाएंगे जैसे के मसाले और प्यास पीमा मिक्स हो जाएंगे पानी प्यास यह वह तब प्यास पाल लेंगे ताके इसमें पानी ना पानी ना खोर है अब हमारा इस तक शकल में आ चुका है यह तो बुन गया है जाए जाए जिए जो हैं मिक्स हो गए है तो एक हम चूला बन कर देंगे आम में तो अब दिलिंग कर जी किमा यह देखे हैं हम लोग ने इस ताह से जो हमने उखिया था इस तहां से हमने बड़ी सी दस्लिय में निकाल लिया पीछी में आपके बाद जीज हो आप निकालने और यह देखें इस कंडिशन में हुआ है अब हम इसकी फिलिंग बता जाए आपको इसकी फिलिंग कैसे हो सबसे परदे हमें समोसों की पट्टी होत सबस्क्राइब करीब करके किस तरहां से इसको कड़ते हैं ऐसे किया ऐसे मैं भी इसलिए बना रहे हूं आप लोगों को यह ना रही कि मुझे नहीं आता अब हम लोगों ने आपको कितना प्यारा समोसा बने है अब हम लोगों ने हमारे गरम हो किया और बहुत सब्सक्राइब कर दो दो एक तरफ से जल जाएंगे एक तरफ से जल जाएंगे समोसे बनके रड़ी हो चुके हैं आप इनको चिपनी से खाएं कैचप से खाएं किसी भी से भी दिल करें खाएं थैंक यू सो मच अमीद करती हूँ आपको मेरी रेसेपी अच्छी लग रही होंगी आप मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें थैंक यू जी अलाहफ़ेज फिर नई वीडियो के साथ मिलते हैं